M by T ratio to identify the right curve. Fine, इस चीज को हम समझते हैं। सबसे पहले एक बात जो यहाँ पे समझना है अपने को वो ये कि क्या सेम टेम्परेचर बढ़ाने से क्या सेम सारे गैस के अंदर सेम ही curve चेंज देखने को मिलेगा या डिफरेंट curve चेंज देखने को मिलेगा। Let us suppose, let us suppose कि इसका टेम्परेचर इनिशियली, इस वाले डब्बे का टेम्परेचर इनिशियली 300 केल्विन था, मान लेते हैं कि दोनों ही टेम्परेचर इतना ही था, ठीक है। और फाइनली हमने इसको 400 केल्विन कर दिया। तो और एक और बात, इसमें जो गैस है, इसमें जो गैस है, लेट अस सपोज इसमें हमने O2 को रखा है और इसमें हमने SO2 को रखा है, या O2 का अगर मास की बात करें तो 32 होता है और इसकी मास की अगर बात करें तो ये 64 होता है। तो ऑब्वियस सी बात है, तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि इसमें जो गैस है उसका मास है m और इसमें जो गैस है उसका मास है 2m। फाइन। अब देखो तो क्या जो curve चेंज होगा वो इन दोनों के अंदर सेम तरीके से होगा? जैसे कि अगर इनिशियली, इनिशियली इस वाले का curve कुछ इस तरीके का है तो क्या फाइनली जो curve होगा वो इसका, इसका मान लो ऐसा आ जाता है तो क्या इसका भी सेम ही आएगा, मतलब ओवरलैपिंग curve चेंज होएगा क्या? अगर ये इस तरीके से चेंज होएगा क्या? The answer is no. दोनों का curve जो चेंज होगा वो डिफरेंट पैटर्न में चेंज होगा। चलो ठीक है, इसका एक, एक डेमो एग्जांपल लेके हम समझते हैं। देखो यार, मान लो कि तुम्हें एक पतले दुबले आदमी को धक्का लगाना है, मान लो कि तुम्हें एक पतले दुबले आदमी को धक्का लगाना है और एक तुम्हें मोटे से आदमी को धक्का लगाना है, ठीक है। तो तुम्हें क्या लगता है तुम, तुम किसको इजी वे में धक्का लगा पाओगे? अगर तुम सेम फोर्स लगाओगे तो कौन ज्यादा, ज्यादा धक्का खाएगा या कौन कम धक्का खाएगा? तो तुम बोलोगे कि पतला वाला बंदा जो है वो तुरंत गिर जाएगा, हाँ, मोटा वाला बंदा थोड़ा सा टाइम लेगा और इवन, इवन मोटा वाला बंदा जो है वो हो सकता है कि फिसले भी ना। दूसरा एग्जांपल ले सकते हो कि यार मान लो कि तुम्हें एक छोटा सा पत्थर को फेंकना है और एक बहुत बड़ा सा पत्थर है उसको फेंकना है, तो क्या दोनों में सेम फोर्स लगाने से सेम डिस्टेंस ट्रेवल करेगी? द आंसर इज नो, नहीं करेगी। सेम फोर्स लगाओगे तो सेम डिस्टेंस ट्रेवल नहीं करेगी। तो यहाँ पे भी वही बात है कि इसके मॉलिक्यूल का साइज मास छोटा है, हाँ, तो इसमें जब हम 100 डिग्री ही टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो हम देखेंगे काफी ज्यादा सारे मॉलिक्यूल में फास्ट फास्ट हो गया, सारा मॉलिक्यूल में बहुत सारा एनर्जी आ गया है, इसके अंदर बहुत सारा एनर्जी इंक्रीज कर गया सारे मॉलिक्यूल के पास। क्यों? क्योंकि छोटे लोग हैं, थोड़ा ही फोर्स देने से, थोड़ा ही हीट देने से इनकी एनर्जी जो है वो काफी ज्यादा चेंज देखने को मिलती है। लेकिन ये चीज दूसरे में वर्क नहीं करेगा, इसका मास डबल है, तो अगर 100 डिग्री तुम यहाँ चेंज करोगे तो उस तरीके से इसके मॉलिक्यूल का वेलोसिटी उस तरीके से चेंज नहीं होएगा जिस तरीके से यहाँ पे हमें देखने को मिला है। मान लो कि इसकी वेलोसिटी डबल हो जाती है 100 डिग्री देने से, तो इसकी वेलोसिटी हम देखेंगे 1.5 टाइम्स हुआ है।
बिकॉज भारी लोग हैं, इसको धक्का देने में, इसको एनर्जी बढ़ाने में टाइम लगेगा अपने को, राइट। तो इसका मतलब है कि जो बड़े लोग हैं, जो भारी लोग हैं, उनके लिए हमें ज़्यादा टेम्परेचर देना होगा अगर हमें सेम curve देखना है तो। अगर हमें दोनों के लिए सेम curve चेंज देखना है तो हमें ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या मैं कह सकता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये बंदा है H2, इसका इसका मास होता है दो और ये टेम्परेचर है तुम्हारा थ्री हंड्रेड, फाइन। ये बंदा है हीलियम और इसका भी टेम्परेचर है थ्री हंड्रेड। तो एक बात तो क्लियर है कि यार जितना इंपैक्ट जितना इंपैक्ट ये बंदा इस वाले चीज पे लाएगा उतना इंपैक्ट ये बंदा इस पे नहीं ला पाएगा, राइट। जितना इंपैक्ट ये बंदा इस वाले चीज पे ला रहा होगा उतना इंपैक्ट ये बंदा इस पे नहीं ला पाएगा। तो हमें चूज करना है इन दोनों curve में से, ये जो curve मैंने यहाँ पे ड्रॉ करवा रखा है, पिक्चर ले रखा है, इन दोनों curve में से हमें चूज करना है कि कौन सा curve किसके लिए फिट बैठेगा। तो इस वाले curve के अंदर अगर तुम देखो तो देखो यार, ये जो बंदा है इसमें ज्यादा जो डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस होगा इसके अंदर वो ज्यादा होगा देन दिस वन. तो हम बोलेंगे कि ये जो curve है, ये जो बंदा है वो curve नंबर वन को रिप्रेजेंट कर रहा है और curve नंबर वन इसको रिप्रेजेंट कर रहा है और curve नंबर टू जो है वो इसको रिप्रेजेंट कर रहा है। चलो ये भी एग्जांपल देख लेता हूं मैं एक बार। तो इस एग्जाम्पल के अंदर तुम देखोगे टू एंड इसको, अच्छा इस चीज को अगर अपन एक और चीज से देखें, इसको मैं एम बाई टी बोल देता हूं। मैं ये देख रहा हूं कि ये इसको ज्यादा इंपैक्ट कर रहा है, तो ये रेशियो एक्चुअली हम ले लेते हैं यार। हम क्या करते हैं, पहले इसको देख लेता हूं मैं। देखो two by three hundred ratio ले लो, अगर तुम्हें एक फार्मूला टाइप का चाहिए हम ये ले लेंगे। हम क्या करेंगे, एम बाई टी रेशियो ले लेंगे और जिसके लिए जिसके लिए रेशियो ज्यादा होगा उसका curve ये वाला, मतलब वन वाला curve आ जाएगा, और जिसके लिए रेशियो कम होगा उसके लिए जो है वो फ्लैटेंड curve आएगा। इसका मतलब है कि कम टेम्परेचर पे ही ये बंदा इस वाले चीज को, मतलब छोटा सा, भारी नहीं है ज्यादा, ये भारी नहीं है तो इतना टेम्परेचर इसको क्या करेगा, अच्छा खासा शिफ्ट करवा देगा, लेकिन ये वाले इस बंदे को ये शिफ्ट नहीं करवा पाएगा, राइट। इतना टेम्परेचर फोर वाले लोगों को इतना शिफ्ट नहीं करवा पाएगा, टू वाले पे नहीं ला पाएगा ये। तो ये मैं बोलूंगा कि ये फर्स्ट पे ही रह जाएगा, फाइन। यहाँ पे भी अपन दोनों तरीके से सोच सकते हैं। एक तरीका तो सोचने का है कि हम थोड़ा सा अपना कॉन्साइंस यूज करें, दूसरा है कि फार्मूला यूज कर ले। तो देखो यार, पहले तो अपन कॉन्साइंस यूज करते हैं। तो सबसे पहले ये कॉन्साइंस यूज करने के लिए भी मैं क्या करता हूँ, दोनों फैक्टर को सेम करने की कोशिश करता हूँ। तो let us सपोज इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ वन डिवाइडेड बाई वन हंड्रेड, इसको मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ, इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ, three divided by one hundred, sorry three divided by three hundred. तो हम देख सकते हैं यहाँ पे three hundred is used used for एक एक मॉलिक्यूल जिसका मास टू है, और यहाँ पे थ्री हंड्रेड यूज किया गया है एक मॉलिक्यूल जिसका मास थ्री है। तो हमने क्या बताया कि इस चीज को मूव करवाने, तो भारी लोगों को मूव करवाने के लिए हमने कम ही टेम्परेचर लिया है, यहाँ पे हल्का लोगों को मूव करवाने के लिए हमने ज़्यादा टेम्परेचर लिया है, मतलब ये टू को रिप्रेजेंट कर रहा है अगेन और ये वाला बंदा वन को रिप्रेजेंट कर रहा है अगेन। अगेन फार्मूला से अगर देखें कि M by V ratio, M by V ratio, जिसका रेशियो ज़्यादा उसका curve फर्स्ट वाला, मतलब इस तरीके वाला जो कम है, कम टेम्परेचर वाला curve उसका आ जाएगा, क्योंकि सारे मॉलिक्यूल को सिमिलर रूप से वेलोसिटी जो उसका चेंज हुआ होगा वो बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुआ होगा। तो हम इन दोनों में अगर कंपेयर करें तो ये पहले वाला हो जाएगा इसके लिए और दूसरे वाला इसके लिए। ये वाला क्वेश्चन मैं तुम्हारे लिए छोड़ता हूँ, तुम इसका आंसर ये बताओ कि एच टू के लिए कौन सा curve सूट बैठता है और सी एच फोर के लिए कौन सा curve यहाँ पे सूटेबल है, ये कमेंट सेक्शन में तुम बता सकते हो।